Hello friends, study with Mayank के करंट अफेयर सेशन में आपका स्वागत है। ये current affair SSC, banking, railway, state PCS, CDS, CAPF, NDA और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम आदि में सहायक होंगे। आज की डेट है 5 जून 2021। तो चलिए आज का करंट अफेयर शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री अनिरुद्ध जगन्नाथ का इक्यानवे साल की उम्र में 3 जून 2021 को निधन हो गया? Option A Mauritius, option B Sri Lanka, option C Nepal, option D Bhutan. देखिए, मॉरिशस के जो पूर्व प्रधानमंत्री है अनिरुद्ध जगन्नाथ, उनका इक्यानवे साल की उम्र में 3 जून 2021 को निधन हो गया था। अनिरुद्ध जगन्नाथ मॉरिशस के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति दोनों ही पदों पर कार्य कर चुके हैं। भारत और हिंदी के प्रति अपने खास लगाव के लिए पहचाने जाने वाले अनिरुद्ध जगन्नाथ को प्रथम प्रवासी भारतीय सम्मान से नवाजा गया था। अनिरुद्ध जगन्नाथ का जो जन्म है वो 29 मार्च 1930 को मॉरिशस में हुआ। वे पह-, वे वर्ष 2003 से 2012 तक देश के राष्ट्रपति थे। इससे पहले भी वे देश के प्रधानमंत्री भी रहे हैं। तो इसका जो रहे थे, सॉरी, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए मॉरिशस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। असम साहित्य सभा के किस पूर्व अध्यक्ष और प्रख्यात साहित्यकार का 89 वर्ष की उम्र में निधन हो गया? Option A Rahul Sharma, option B Anil Bora, option C Lakshminandan Bora, option D Mohan Agarwal. देखिए, असम के जाने माने साहित्यकार लक्ष्मीनंदन बोरा का 3 जून को निधन हो गया। उन्होंने 60 से अधिक किताबें लिखी, जिनमें अधिकांश उपन्यास और लघु कहानियों के संकलन हैं। उनका पहला उपन्यास गंगा सिलोनीर पाखी का 11 भाषाओं में अनुवाद हुआ है और 1976 में इस पर फिल्म भी बनी। साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेता बोरा असम साहित्य सभा के अध्यक्ष रह चुके हैं। उन्होंने सरस्वती सम्मान और असम वैली लिटरेरी अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी लक्ष्मीनंदन बोरा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। फोर्ब्स की तरफ से जारी ताजा रैंकिंग में सर्वाधिक कमाई करने वाले 100 खिलाड़ियों की सूची में किस एकमात्र भारतीय खिलाड़ी को 197 करोड़ रुपए कमाई के साथ 59वां नंबर प्राप्त हुआ है? Option A Rohit Sharma, option B Shikhar Dhawan, option C Rishabh Pant, option D Virat Kohli. देखिए, भारतीय कप्तान विराट कोहली लगातार पांचवें साल फोर्ब्स की सर्वाधिक कमाई करने वाले शीर्ष 100 खिलाड़ियों में शामिल एकमात्र क्रिकेटर है। पिछले साल 66 स्थान पर रहने वाले कोहली इस बार 7 पायदान की छलांग लगाकर 59 नंबर पर पहुंच गए हैं। उनकी कमाई में करीब जो है 32 करोड़ रुपए का इजाफा हुआ है। कोहली 2019 में 189 करोड़ की कमाई के साथ 100वें स्थान पर थे। मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स के दिग्गज खिलाड़ी कॉनर मैकग्रेगर करीब 1517 करोड़ रुपए यानी 208 मिलियन डॉलर के हिसाब से देखेंगे तो की कमाई के साथ जो है वो दुनिया के सर्वाधिक कमाई करने वाले खिलाड़ी हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी विराट कोहली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
एशिया एशियाई विकास बैंक ने किस राज्य में सड़क के बुनियादी ढांचे का उन्नयन करने हेतु केंद्र सरकार के साथ 25 लाख डॉलर की ऋण सहायता के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? Option A Bihar, option B Sikkim, option C Jharkhand, option D Punjab. देखिए, एशियाई विकास बैंक ने पूर्वोत्तर राज्य सिक्किम में सड़क के बुनियादी ढांचे का उन्नयन करने के लिए केंद्र सरकार के साथ 25 लाख 25 लाख डॉलर की ऋण सहायता के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। एडीबी ने कहा कि यह समझौता पूर्वोत्तर राज्य में महत्वपूर्ण कस्बों कस्बों, ग्रामीण क्षेत्रों और तीर्थ एवं पर्यटन स्थलों से संपर्क को बेहतर बनाने में मदद करेगा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी सिक्किम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने घोषणा की है कि वो किस ग्रह के लिए वर्ष 2028 से 2030 के बीच दो अभियान भेजेगा। ऑप्शन ए शुक्र ग्रह, ऑप्शन बी मंगल ग्रह, ऑप्शन सी शनि ग्रह, ऑप्शन डी बुध ग्रह। देखिए, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने जो है वो घोषणा किए हैं कि वो शुक्र ग्रह के लिए वर्ष 2028 से 2030 के बीच दो अभियान भेजेगा। ये मिशन बेहद खास होने वाले हैं। इनके ज़रिए नासा के वैज्ञानिक शुक्र ग्रह के वायुमंडल और उनकी भूवैज्ञानिक विशेषताओं की जाँच करेंगे। इसके लिए नासा को जो है वो 50-50 करोड़ डॉलर की फंडिंग भी मंजूर कर दी गई है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ऑप्शन ए शुक्र ग्रह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से किस देश ने स्वच्छ ऊर्जा नवाचार को बढ़ावा देने हेतु सदस्य देशों में इंक्यूबेटरों का एक नेटवर्क बनाने के उद्देश्य से एक वैश्विक पहल mission innovation cleantech exchange launch किया है? Option A Bharat, option B Nepal, option C Bangladesh, option D Sri Lanka. देखिए, भारत ने स्वच्छ ऊर्जा नवाचार को बढ़ावा देने के लिए सदस्य देशों में इंक्यूबेटरों का एक नेटवर्क बनाने के उद्देश्य से एक वैश्विक पहल mission innovation cleantech exchange launch किया है। स्वच्छ ऊर्जा को दशकों तक किफायती, आकर्षक और सुलभ बनाने के उद्देश्य से और पेरिस समझौते और शुद्ध शून्य उत्सर्जन की दिशा में कार्रवाई को आगे बढ़ाने के उद्देश्य से यह मिशन शुरू किया गया है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए भारत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। न्यूजीलैंड के किस बल्लेबाज ने लॉर्ड्स में अपने पदार्पण टेस्ट मैच में सर्वाधिक स्कोर बनाने का पूर्व भारतीय कप्तान सौरव गांगुली का 25 साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया है? Option A Corey Anderson, option B Devon Conway, option C Finn Allen, option D Tom Latham. देखिए, न्यूजीलैंड के जो बल्लेबाज हैं डेवोन कॉनवे, उन्होंने लॉर्ड्स में अपने पदार्पण टेस्ट मैच में सर्वाधिक स्कोर बनाने का पूर्व भारतीय कप्तान सौरव गांगुली का 25 साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया है। गांगुली की तरह बाएँ हाथ से बाएँ हाथ के बल्लेबाज कॉनवे इंग्लैंड के खिलाफ पहले टेस्ट क्रिकेट मैच में शुरुआती दिनों के बाद 136 रन पर खेल रहे थे। इस बीच उन्होंने गांगुली के 131 रन के रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया। भारतीय क्रिकेट बोर्ड के वर्तमान अध्यक्ष गांगुली ने 1996 में लॉर्ड्स में टेस्ट क्रिकेट में पदार्पण किया था और 131 रन की पारी खेली थी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी, ऑप्शन बी होगा डेवॉन कॉनवे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नीति आयोग के एसडीजी भारत सूचकांक 2020-21 में निम्न में से किस राज्य ने अपनी शीर्ष स्थान बरकरार रखा है? Option A Bihar, option B Punjab, option C Jharkhand, option D Kerala. देखिए, नीति आयोग के एसडीजी भारत सूचकांक 2020-21 में केरल ने अपनी शीर्ष स्थान बरकरार बरकरार रखा है, जबकि बिहार का प्रदर्शन जो है वो सबसे बुरा है। सतत विकास लक्ष्यों के लिए सूचकांक सामाजिक, आर्थिक और पर्यावरणीय मापदंडों पर राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की प्रगति का मूल्यांकन करता है। एक रिपोर्ट के अनुसार केरल ने 75 अंक के साथ शीर्ष राज्य के रूप में अपना स्थान बरकरार रखा है, जबकि 74 अंक के साथ जो हिमाचल प्रदेश और तमिलनाडु को दूसरा स्थान मिला है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी केरल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कौन से मंत्री ने हाल ही में किसानों को तिलहन एवं दलहन के बीजों की अधिक उपज देने वाले किस्मों का वितरण करने करके एक बीज मिनीकिट कार्यक्रम शुरू किया है? ऑप्शन ए कृषि मंत्री, ऑप्शन बी वित्त मंत्री, ऑप्शन सी खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्री, ऑप्शन डी खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री। देखिए, केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने हाल ही में किसानों को तिलहन एवं दलहन के बीजों की अधिक उपज देने वाले किस्मों का वितरण करके एक बीज मिनीकिट कार्यक्रम शुरू किए हैं। यह मिनीकिट केंद्रीय एजेंसियों भारतीय राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन संघ लिमिटेड यानी नेफेड, राष्ट्रीय बीज निगम और गुजरात राज्य बीज निगम द्वारा प्रदान किया जा प्रदान की जा रही है तथा सरकार द्वारा पूर्णतः सरकारी सॉरी पूर्णतः जो है आपका राष्ट्रीय सुरक्षा खाद्य मिशन के माध्यम से वित्त पोषित किया जा रहा है। इस कार्यक्रम का उद्देश्य कृषि में नई किस्मों के बीजों को लाना है। यह बीज प्रतिस्थापन दर को बढ़ाने में भी सहायता करेगा। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन के तहत कुल बीस लाख सत्ताईस हजार तीन सौ अठारह दलहन मिनी किट, चौहत्तर हजार से अधिक मूंगफली मिनी किट और आठ लाख सोयाबीन बीज मिनी किट सीधे किसानों को मुफ्त प्रदान किया जाना है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए कृषि मंत्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में कौन से राज्य के मुख्यमंत्री ने नवरत्नालु पेदलंदरिकी इल्लू कार्यक्रम के तहत वाईएसआर जगन्ना कॉलोनी परियोजना का वर्चुअल उद्घाटन किया है? Option A Kerala, option B Tamil Nadu, option C Andhra Pradesh, option D Karnataka. देखिए, हाल ही में आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी ने नवरत्नालु पेदलंदरिकी इल्लू कार्यक्रम के तहत वाईएसआर जगन्ना कॉलोनी परियोजना का वर्चुअल उद्घाटन किया है। राज्य में गरीब और दलित वर्ग के 13.76 लाख लाख लाभार्थियों को मुफ्त घर का पट्टा वितरित करने के बाद राज्य सरकार ने अब प्रधानमंत्री आवास योजना की मदद से चरणबद्ध तरीके से इसके लिए घर बनाने का काम शुरू किया है। इस कार्यक्रम के तहत पहले चरण में अट्ठाईस हजार चौरासी करोड़ रुपए की लागत से कुल पंद्रह लाख साठ हजार दो सौ सत्ताईस मकान बनाए जाएंगे। घरों का निर्माण जो है वो दो चरण में दो चरणों में किया जाएगा और प्रत्येक चरण एक वर्ष में पूरा होगा। इस योजना के तहत स्वच्छ पेयजल पर 4128 करोड़ रुपए, सड़कों और जलो जल निकासी पर बाईस हजार पाँच सौ करोड़ रुपए, बिजली आपूर्ति पर चार हज़ार नौ सौ छियासी करोड़ रुपए, इंटरनेट पर छह सौ सत्ताईस करोड़ तथा कॉलोनी संबंधी अन्य सुविधाओं पर फाइव फाइव हंड्रेड सिक्सटी सेवन करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी आंध्र प्रदेश। तो ये थे आज के करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, have a nice day, take care.